The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Live TV और मैं हूँ आपके साथ मुनमुन रहमान। हर राज्य में बीजेपी की मुश्किलें जो हैं वो लगातार बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि उनके नेता, सांसद, विधायक ही अब बीजेपी को आईना दिखाने लगे हैं। मध्य प्रदेश से एक खबर आ रही है दोस्तों, जिसमें शिवराज सिंह चौहान जो हैं वो एक कार्यक्रम में पहुँचते हैं और वहाँ पर मजे की बात ये देखिए कि प्रदेश के मुख्यमंत्री एक कार्यक्रम में पहुँचते हैं और स्थानीय विधायक जो हैं वही नहीं आते हैं। अब ये मामला जो है वो तूल पकड़ता जा रहा है। मामला लगातार चर्चा का विषय बन गया है, क्योंकि ये एक दो मामला नहीं है बल्कि तीन से चार विधायकों ने ऐसा किया है, जिसमें प्रदेश के मुख्यमंत्री जो हैं वो कार्यक्रम में पहुँच रहे हैं मुख्य अतिथि बनकर, लेकिन स्थानीय विधायक का ही कोई अता पता नहीं है। स्थानीय विधायक ही अपने क्षेत्र के कार्यक्रम में मौजूद नहीं है, जबकि प्रदेश के मुख्यमंत्री उस कार्यक्रम में मौजूद हैं। अब ये बात, ये मामला तूल पकड़ता जा रहा है। खबर ये आ रही है, कयास ये लगाए जा रहे हैं कि क्या मध्य प्रदेश में बीजेपी में सब कुछ ठीक है या नहीं है। मुख्यमंत्री से जो तमाम विधायक नेता हैं बीजेपी के, वो क्या खुश नहीं हैं? तभी इसी तरह की खबरें जो हैं वो सामने आ रही हैं और विधायक जो है कार्यक्रम में पहुँच ही नहीं रहे हैं। पूरा मामला आपको बताते हैं। खबर देखिए, खबर में लिखा है, शिवराज से क्यों दूरी बना रहे हैं बीजेपी के विधायक, सीएम के कार्यक्रम में नहीं आए तीन विधायक। शाहगंज में आयोजित गौरव दिवस समारोह में सीएम शिवराज सिंह चौहान आए थे। इस कार्यक्रम में इछावर के विधायक करण सिंह वर्मा, सीहोर के विधायक सुदेश राय और आष्टा के विधायक रघुनाथ सिंह मालविया नहीं आए। तो आप देखिए कि किस तरीके से राजनीति में कब क्या हो जाए कुछ पता नहीं है, किस नेता की किस पार्टी से दूरी हो जाए, किससे करीबी हो जाए, कुछ कहा नहीं जा सकता। और मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री जहां पर पहुँच रहे हैं वहां स्थानीय विधायक ही नहीं पहुँच रहे हैं। तीन से चार विधायक वहां पर लापता रहते हैं, उनका कोई अता पता नहीं है। ये बात गंभीर बताई जा रही है। खबर में आगे देखेंगे, लिखा है, राजनीति में कब और कौन किसका करीब हो जाए और कब दूरी बना ले कुछ कहा नहीं जा सकता, जैसा कि इन दिनों मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के गृह जिले सीहोर में देखा जा रहा है। सीहोर में आयोजित तो होने वाले मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के कार्यक्रमों में सीहोर के बीजेपी विधायक दूरी बनाते दिख रहे हैं। सोमवार को भी ऐसा ही देखने को मिला। बुदनी विधानसभा के शाहगंज में गौरव दिवस समारोह का आयोजन किया गया था। इसमें मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान शामिल हुए, लेकिन जिले के तीन विधायकों ने इस समारोह से दूरी बना ली। यानी कि मुख्यमंत्री जहां पर अतिथि, मुख्य अतिथि बनकर पहुँच रहे हैं, कार्यक्रम करने पहुँच रहे हैं, वहाँ पर स्थानीय विधायक ही नहीं पहुँच रहे हैं, तो ये कितनी बड़ी बात है। क्या बीजेपी के विधायक मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के काम से, उनकी सरकार से खुश नहीं है? क्या शिवराज सिंह चौहान और उनके विधायक नेता के बीच मध्य प्रदेश में सब कुछ ठीक है या नहीं? अब इसी तरह के कयास लगाए जा रहे हैं कि किस तरीके से पार्टी में अंदर खाने की जो गुटबाजी है, जो अंदर खाने का विवाद है, वो सामने आ रहा है, क्योंकि किस तरीके से विधायक जो हैं वो मुख्यमंत्री के कार्यक्रम में नहीं पहुंच रहे हैं। खबर में आगे देखिए लिखा है, दरअसल शाहगंज में गौरव दिवस समारोह का आयोजन किया गया था। इसके मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान थे। इस समारोह से सीहोर जिले की इछावर विधानसभा क्षेत्र के विधायक करण सिंह वर्मा, सीहोर सीट के विधायक सुरेश राय और आष्टा विधानसभा क्षेत्र से विधायक रघुनाथ सिंह मालविया ने दूरी बनाई। विधायकों का ये व्यवहार अब चर्चा का विषय बना हुआ है। समारोह में सीहोर जिले के प्रभारी मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी, सीहोर के पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष जसपाल सिंह अरोरा, नगर पालिका अध्यक्ष प्रिंस राठौर, आष्टा विधानसभा क्षेत्र के जिला पंचायत अध्यक्ष गोपाल सिंह इंजीनियर आदि शामिल हुए। लेकिन जो क्षेत्र के तीन विधायक थे वही कार्यक्रम में मौजूद नहीं रहे, बल्कि मुख्यमंत्री वहां पर अतिथि मुख्य अतिथि बनकर आए थे। प्रदेश के मुख्यमंत्री कहीं जाते हैं तो तमाम विधायक नेता उनके साथ जाते हैं। सबसे अहम बात जो है, जिस जगह मुख्यमंत्री जाते हैं वहां पर उस जगह के, उस क्षेत्र के स्थानीय विधायक सांसद जो हैं, जो नेता हैं, जो नेतागिरी में रहते हैं, उन्हें वहां पर मौजूद होना चाहिए और मौजूद होते भी हैं। लेकिन मध्य प्रदेश में ऐसा नहीं हुआ दोस्तों। मध्य प्रदेश में शिवराज शिवराज सिंह चौहान जो हैं वो कार्यक्रम जा कार्यक्रम करने जाते हैं, लेकिन विधायक जो है वो नहीं पहुंचते हैं। तो अब ये कहा जा रहा है कि बीजेपी जो है, हर राज्य में बीजेपी को मुंह की खानी पड़ रही है। हर राज्य में बीजेपी के जो नेता विधायक हैं वो बीजेपी को आईना दिखा रहे हैं। आपने राजस्थान में भी इसी तरह का विवाद देखा कि किस तरीके से राजस्थान में एक तरफ तो वसुंधरा राजे अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रही हैं और दूसरी तरफ पार्टी का उसी दिन कोई दूसरा कार्यक्रम होता है जिसको लेकर पोस्टर वॉर भी छिड़ता है। अब यही बातें राजस्थान को लेकर कही जा रही थी, अब यही बातें मध्य प्रदेश को लेकर कही जा रही हैं कि पार्टी के अंदर क्या कुछ चल रहा है वो एक बार फिर से फ्रंट फुट पर जो है आकर के खड़ा हो गया है और विवाद जो है वो देखने को मिल रहा है। इसी के साथ इस खबर में आगे लिखा है, इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि यदि सरकार की नीयत और नीति दोनों ही ठीक हो तो तस्वीर और तकदीर बदलती है। प्रदेश में जनता की तकदीर और प्रदेश तस्वीर बदलने का महाअभियान चल रहा है। मेरी जिंदगी का मकसद है आपकी जिंदगी में खुशहाली लाना, इसके लिए मैं निरंतर कार्य कर रहा हूँ। यदि आपकी जिंदगी खुशहाल होती है तो मेरा मुख्यमंत्री बनना सार्थक है। कार्यक्रम में सीएम शिवराज सिंह चौहान ने शाहगंज नगर की प्रतिभाओं को सम्मानित किया। उन्होंने विभिन्न योजनाओं के हित लाभ और स्वीकृति पत्र हितग्राहियों को वितरित किए। तो यहाँ पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह कह रहे हैं कि नीयत और नीति ठीक हो तो किस तरीके से प्रदेश की तकदीर और तस्वीर दोनों बदल जाती है। लेकिन मुख्यमंत्री जी से अब सवाल है कि जब इतनी ही नीयत ठीक है, इतनी ही नीतियां सही हैं, तो स्थानीय विधायक किस तरीके से आपसे दूरी क्यों बना रहे हैं, आपके कार्यक्रम में क्यों नहीं आ रहे हैं, क्या साबित करना चाहते हैं, क्या ये जानबूझ के किया जा रहा है? महज एक गलती या कोइंसिडेंस तो इसे इत्तेफाक तो आप नहीं कह सकते, क्योंकि क्षेत्र के तीनों ही विधायक, आसपास के विधायक जो हैं वो कार्यक्रम में एक साथ नहीं पहुंच रहे हैं, तो उसके पीछे की वजह क्या है? खबर में आगे लिखा है, मुख्यमंत्री चौहान आगे कहते हैं, मध्य प्रदेश में बहनों का सम्मान सर्वोच्च प्राथमिकता है।
लाडली बहन योजना महिला सशक्तिकरण की सबसे बड़ी योजना है। आगामी 25 मार्च से इस योजना के फॉर्म भरवाए जाएंगे और 10 जून को बहनों के खाते में पैसा आ जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में छप्पन हजार गरीब बेटियों की शादी सरकार ने करवाई है। वहीं चवालीस लाख चालीस हजार बेटियों को लाडली लक्ष्मी योजना का लाभ भी मिला है। गौरतलब है कि मध्य प्रदेश में हाल ही में कार्यक्रम हुआ लाडली योजना को लेकर, जिसमें लाडली योजना का उद्घाटन किया गया और उसके फायदे बताए गए और किस तरीके से मध्य प्रदेश सरकार ने इसको फ्रेम करके ये बताया कि किस तरीके से माता और बहनों के लिए ये अच्छी योजना जो है हम ला रहे हैं। इसी के साथ खबर में आगे लिखा है, कार्यक्रम में मुख्यमंत्री चौहान ने शाहगंज के गौरव दिवस पर सभी नागरिकों को सुरक्षा बीमा कराने के लिए बधाई भी दी। उन्होंने कहा कि शाहगंज के सभी नगरवासियों ने प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा कराकर शाहगंज नगर को देश का पहला नगर बना दिया है। उल्लेखनीय है कि विकास यात्रा के दौरान कलेक्टर प्रवीण सिंह की पहल पर सुरक्षित सीहोर अभियान के तहत सभी पात्र नागरिकों का प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा कराने का अभियान चलाया गया। सुरक्षित सीहोर अभियान में शाहगंज नगर के सभी पात्र नागरिकों का प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा कराया गया। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि किस तरीके से मध्य प्रदेश में बीजेपी के जो विधायक हैं वो प्रदेश के मुख्यमंत्री से दूरी बना रहे हैं। दूरी क्यों बना रहे हैं, इसके पीछे की वजह क्या है, ये तो विधायक ही बता सकते हैं, लेकिन ये मामला तूल पकड़ता जा रहा है क्योंकि चर्चा का विषय जो है ये मामला बन चुका है। और इसी के साथ अब हर तरफ ये बातें हो रही हैं कि मध्य प्रदेश में क्या चल रहा है। जिस तरीके से बीजेपी के विधायकों ने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से और उनके कार्यक्रम से दूरी बना ली है, उस पर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।
The live TV, सच सबसे आगे।